नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आपका स्वागत है। बात करते हैं आज के पंचांग की।
मंगलवार 5 दिसंबर 2023, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास जमादी उल अव्वल 20, अयन दक्षिणायन, ऋतु हेमंत, मास मार्गशीर्ष, पक्ष कृष्ण।
अब आपको बताते हैं आज की तिथि के साथ ही बताते हैं कि ये किस तरह आपके लिए फलदायी होने वाली है।
शुभ तिथि अष्टमी जया संज्ञक तिथि रात्रि बारह बजकर अड़तीस मिनट तक, तदंतर नवमी रिक्ता संज्ञक तिथि प्रारंभ हो जाएगी। अष्टमी तिथि में नाचना, गाना, मनोरंजन के कार्य, रत्न परीक्षण, अलंकार युद्ध, शस्त्र धारण, वास्तुकर्म, चित्रकारी, विवाह, वधु प्रवेश व प्रतिष्ठादि कार्य शुभ व सिद्ध होते हैं।
और अब बात करते हैं नक्षत्रों की। नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहने वाला है, आप पर क्या असर रह सकता है।
नक्षत्र पूर्वा फाल्गुनी उग्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि तीन बजकर अड़तीस मिनट तक, तदंतर उत्तरा फाल्गुनी ध्रुव व ध्रुवमुख संज्ञक नक्षत्र है। पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में बंधन, कठिन कार्य, क्रूर व कटु कपट के कार्य, युद्ध और सगाई व रोका आदि के कार्य शुभ व सिद्ध होते हैं।
और अब बताते हैं आज के योग के बारे में। जान लीजिए आज कौन सा विशिष्ट योग है।
योग विषकुंभ नामक नैसर्गिक अशुभ योग रात्रि दस बजकर इकतालीस मिनट तक, तदंतर प्रीति नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विषकुंभ नामक योग की प्रथम तीन घटी शुभ कार्यों में त्याज्य है। करण बालव नामकरण पूर्वाह्न ग्यारह बजकर उन्नीस मिनट तक, तदंतर कोलव व तेतिल आदि करण क्रमशः है।
अब बात करते हैं आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों की।
व्रतोत्सव आज श्री काल भैरवाष्टमी, कलाष्टमी, मेला, जयगढ़ प्रथमाष्टमी उड़ीसा में।
और अब नजर डालते हैं चंद्रमा की स्थिति पर, राहु काल पर और जानते हैं दिशाशूल के बारे में।
चंद्रमा चंद्रमा संपूर्ण दिवारात्रि सिंह राशि में होगा। ग्रह राशि नक्षत्र परिवर्तन शुक्र साय पांच बजकर अड़तालीस मिनट पर स्वाति नक्षत्र में दाखिल होगा। दिशाशूल मंगलवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पूर्व दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद रहेगी। राहुकाल मध्यमान से अपराह्न तीन बजे से सायं साढ़े चार बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
बात करते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए की।
शुभ मुहूर्त उपयुक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में सगाई व रोका के तथा उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में विवाह का अति आवश्यकता में मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज प्रातः नौ बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर बाद एक बजकर पैंतीस मिनट तक क्रमशः चर लाभ अमृत तथा दोपहर बाद दो बजकर तिरपन मिनट से सायं चार बजकर ग्यारह मिनट तक शुभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बारह बजकर अड़तीस मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अत्युत्तम है।
आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में भी बताते हैं आपको।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम मो, टा, टी, टू, टे आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि सिंह है। सिंह राशि के स्वामी भगवान सूर्यदेव हैं। इनका जन्म रजतपात से है, जो शुभ है। सामान्यतः ये जातक शत्रुजयी, होशियार, प्रत्येक कार्य में निपुण, मृदुभाषी, उच्च स्तरीय लोगों से संबंध रखने वाले, विद्यमान और जिनका प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से राजकार्यों से संबंध रहता है। इनका भाग्योदय 28 वर्ष की आयु के बाद होता है। सिंह राशि वाले जातकों को अत्यधिक परिश्रम के बाद कुछ कार्यों में सफलता मिलेगी। उच्च स्तरीय लोगों से संपर्क होगा, राजकार्यों में सफलता मिलेगी। राजनीति में रुचि वाले जातकों का उत्साहवर्धन होगा।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र, चौघड़िया आदि के बारे में जाना आपने। खास ध्यान देने वाली बात यह है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। ईश्वर से कामना करते हैं कि आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।